सो नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ Redmi 12 5G Mobile में Lock Screen पर अपना नाम कैसे डाला जाता है यानि Always on Display पर आप अपना नाम कैसे डालोगी यही आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ तो चलिए Friends वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए Friends आप अपने वाल की सेटिंग को उपन कर लीजे उसके बाद यहाँ पर Always on Display Lock Screen का आप्शन आएगा इस पर आपको क्लिक करना है Always on Display का आप्शन आएगा इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तो यहाँ पर इस वाले आप्शन पर दोस्तो आपको क्लिक करना है और यह जो लिखा हुआ है इसको दोस्तो इस प्रगास से आप Delete कर देना Delete करने के बाद दोस्तो जो भी आप नाम इस पर डालना चाहते हैं वो दोस्तो नाम डाल दीजे उसके बाद अगर नाम का आप Color Change करना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से Color भी यहाँ से आप Change कर सकते हैं उसके बाद अगर आप यहाँ पर दोस्तो डेट टाइम को भी सो कराना चाहते हैं तो Stick को On करेंगे बैटी प्रसेंटेज को सो कराना चाहते तो इस टिक को आउन करेंगे अगर आपको नोडिफिकेशन भी चाहिए तो इस टिक को आप आउन कर दीजिए उसके बाद अप्लाई का ओप्शन दिखेगा अप्लाई के ओप्शन पर आप क्लिक कर देना है बस दोस्तों यह सक्सेश्विली सेटिंग हो जुकी है अब लॉग इस स्कीन पर आपका नाम पढ़ चुका है जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पारें तो इस प्रकास से आप लॉग के स्कीन पर अपना नाम डाल सकते हैं